तो गाइज वेल्कम वन सेगें टो मैं चैनल और आज आप लोगों के लिए एक दम नया प्रोड़क्ट में ले करके आया हूं इसको मैंने ऑनलाइन अभी पर्चेस किया है और प्रोक्सिमेट चार दिन पहले मैंने ओर्डर किया था और आज ही मेरे पास यह आराइब दुआ ह है तो पहले आप लोगों को दिखाता हूं कौन सोयल मैंने मगवाया था इसके बारे में डीटेल आप लोगों से फुरी शेयर करता हूं तो देखिए यह मेरे सामने पैकेजिंग है आप लोग देख रहे हैं पूरा पारसल यह है देख सकते हैं आप लोग इसकी अन्मोक्सि टैग और इस्टाग्राम टैग इसमें लिखा हुआ है अब यह किस चीच का है शायद यह जो पैकेजिंग कंपनी है शायद उसका है क्योंकि जो वेबसाइट है उसका नाम दूसरा है तो वेबसाइट जो है दोस्तों जिससे मैंने यह मंगवाया है वो है मोटर पार्ट्स नाम से है आप लोगोंने उस वेबसाइट से कुछ ने कुछ अभी तक मगाया ही होगा और यह मेरा उस वेबसाइट से दूसरा प्रोडक्ट है जो मैंने यह मंगाया है और पहला प्रोडक्ट जो मैंने मंगाया था वो था आपका अलेकी मॉली का 5.1 रिक्लूइट तो 5.1 बहुत अच्छा काम अभी तक मेरी माइक में कर रहा है और प्रोड़क्ट भी जैन्मिन था प्राइस भी आल्मोस्ट बहुत अच्छा था और जो इसके कस्टुमर के अर्पर भी मेरी बात हुई है तो ओवराल मुझे काफी सर्टिस्फेक्टरी लगा उससे कोई भी परचे मैंने मंगवाया है आप लोग भी इसको जहां तक है फर्स्टाइम देख रहे होंगे यूटीपर में भी इसके कुछ वीडियो शायद पढ़े हो मुझे इसके वारे में नहीं मालूं लेकिन मेरे लिए फर्स्टाइम ही है तो विदाव डैनी डिले लोग पैकिंग ओपिन क किया हुआ इस तरीके से आप यहां पर दीखिए यह बवल रैप लगा हुआ है बॉक्स को प्रेवेंट रखने के लिए कि लाइनडी के लिए तो यह आपके सामने है मैक्स पावर का यह हमारा लुडिकेंट है जिसको कि मैंने ओन्लाइन ओर कर चाहिए अभी बंगवाया है और फुली सिंथर्टिक ग्रेड में दूस्तों ही ऑईल है और जैसा कि पैक्ट देखिए आप लोगों को सब डिस्क्राइब कर रहा होगा मैक्स पावर लुब्रिकेंट्स लिखा हुआ पैक पर फुली सिंथर्टिक प्रीमियन अच्छा एक चीछ देखिएगा वैसे तो देखिए टेक्निकल टर्म्स जो बोलते हैं कि यहां इसका मतलब ही अपने आप एक मल्टी ग्रेड ऑइल ही होता है कोई भी चीछ लिख रहे हैं तो हर चीछ का देखिए एक पापी राइट या अधर जो प्राइस होते हैं वो पेबल होते हैं ऐसे आप सारा सारा लिटरेचर इसमें नहीं लिख सकते हैं यह लिखी गई है तो इसका कोई मीनिंग होता है वो मैं आप लोगों को अभी शेयर क करता हूं मैं को और करिएगा यहां पर देखिए यह आप लोग देख पा रहे हूं तो यहां पर यह देखिए ग्रिडेंगे भी हुई है API SN PLUS 400 M2 ACEA A3 अब यह ACEA A3 यह क्या है कि क्यों आप लोगों के मैंड में जरूर आएगा तो बता दूं कि अगर आप मुस्टली लुब्रिकेंट्स जो कार डेडिकेटेड ओल होते हैं अगर उनके जाएंगे लिटरेशर पर जाएंगे तो मुस्टली जो लुब्रिकेंट है वो ACEA A3 B3 A5 B5 यह जो आपका स्टेंडर्ड होता है इसको फॉलो करते हैं अब स्टेंडर्ड का मतलब क्या होता है यह स्टेंडर्ड एक ऐसी करेक्टर स्टिक्स को इंडिकेट करता है जिससे हमें यह शो होता है कि फ्रिक्शन को यह ओल काफी हद तक रेडियूस कर सकता है तो अब यह कार का स्टेंडर्ड है यहाँ यह बाईक की लूब्रिकेट में है यह तक बीनि इसमें कुछ फ्रिक्शन मॉडिफायर जरूर मिलाए गए हैं अब देखिए एक पॉइंट नोटेस करियेगा कि फ्रिक्शन मॉडिफायर को ऐल में मिलाने का मतलब क्या होता है फ तो चीए इस ओयल को किस हिसाफ से बैलेंस किया गया है कि ये फ्रिक्शन को रिड्यूस करने वाला स्पेसिफिकेशन भी इसमें आ रहा है और जहासो में भी है और इस ओयल में करेक्टरिस्टिक कुछ ने कुछ अपने मार्केटिंग स्ट्रेटिजी से पूरे सभी लोगों बेको बना रही है और कैसे काम करता है आप सभी लोग बहतर जानते हैं हमेसा लेकते हैं क्या आप देख कि या फिर पर कैसी क्या क्या रहा होता है हो और cannot मैटिन गर्मनी जो़धी दिखा रहा है तो उसका इस पर ये आपका मार्क ए चर्डे गर्मनी लिखा हुआ ये अब it सार्फ पैल्डर सम्थिंग कुछ लिखा हुआ स्ट्रीट कर वो तो से में मतलब नहीं है यह है लुटन बर्ग जर्मनी का बना हुआ है और इंपोर्टेड जो आपकी स्लिप होती है देखिए वो लगी हुई है यहां पर जो किसी भी इंपोर्ट प्रोड़क में एक स्लिप हो इसका पूरा डिस्क्रिप्शन बता रहा है तो अब अच्छा ब्लू इस देख रहा होगा आप लोगों को यह कुछ ब्लू कलर का यह आए तो ब्लू कलर का है तो तो मजा ही आएगा खैर बहुत अच्छा लगए गा ओए देखने में और मुझे पूरी अमीद है कि यह ही मिला है वह हमारी सर्वो और एच्पी और बीपी बहुत अच्छा काम करती है बट अभी सर्वों से फिलाल वो पीछे हैं दूसरा अगर देखा जाए तो अभी आपका लिक्वी मॉली मेरी बाइक में भी काम कर रहा है तो उससे क्या बहतर काम करेगा वो मैं बताऊंगा आप लोगों को और दूसरी जैसे मैंने यूस किया था अपनी बाइक में तो अधिये सबसे बड़ी बात है कि जिस साफसे प्राइस का प्राइस टेक है उस साफसे क्वालिटी यहां पर इंडिया में यह कंपनी इस पिल्कुल प्रॉइड नहीं करती है किसी भी हाल में आप समझ लीजिए नहीं तो इतना जिस साफसे लिफ प्राइस ले रही है उससे आधे प्राइस का जो आइल है वो प्रोटेक्शन के साफसे आपके प्रॉफॉर्मेंस को इन्हेंस कर रहा है हमारी अपनी जैसे इंडिय जीनिस कंपनी है सर्व वगरा तो वह इतना बढ़ी है व के अलावा ऐसी कंपनी को जरूर आप लोगों को एक मौखा जरूर देना चाहिए और मेरे लिए बस नया लूब्रिकेंट होना चाहिए तो यह नया है मेरे लिए डीटेल मैंने आप लोगों को बता दी है कि मोटर पार्ट जंसन वेबसाइट से मैंने इसको मौण हो आया है और 700 के आसपास मुझे आपड़ा है आपका 10W 30 10W 50 10W 40 यानि आल्मोस्स सभी बाइक के लिए यह अविलेवल है और एक बार जरूर इसको चांस आप देकर के लोगों से जरूर मैं उस चीच के लिए मैं कम्यूनिटी पोस्के आप लोगों से जरूर आप लोगों का वोटिंग जो होती है जरूर एक बार लूंगा उसे हिसाफ से देखता हूं फिर नेक्स्ट हमनों कौन से उयल पर यूज़ करेंगे फिलाल लेक्वी मॉली का जो हुमिस नहीं है बट इवन बैटर काम कर रहा है यह जरूर का होगा कि इवन जो है आपका केस्ट्रॉल या एम सॉयल का जो मैंने यूज़ किया था फुली से बैटर काम कर रहा है यह फिलाल मैं आप लोगों को भी बता सकता हूं तो ठीक है गाइस यह कंप्लीट डिटेल य करना चाहिए तो जरूर मैं आप लोगों को बताऊंगा तो देखते हैं वैसे मैं काफी एक्साइट हूं यहां तक है कि काफी बैतरीन काम इसको को करना चाहिए और पैकिंग तो आप लोग देखी रहे हैं गोल्डन पैकिंग रैट कैप और ब्लू कैम ग्रूप का है जो लिंक थे इस रिलेटर्ड उन सबको जा करके पहले देखा है और जब मुझे लगा कि हां नहीं वास्ते में डिजर करता है एक बार मैं इसको जरा यूज कर गए देखू तभी मैंने इसको और करके मनवाया है तो चलिए देखेंगे फिर हम लोग कैसा ये काम करेगा तो बी रेड़ी गाइस नेक्स्ट वीडियो मुस्ट परबली हम लोग ये यूज करने वाल है विलते हैं फिर बाई